ऑथ जूक चलो स्ठाट करते हैं लास्थ टाइम थमनीं मोमेंट ऑफ अनցरश्या स्टाट किया था और इस दशाल आपर मोमेंट ऑफ आपर औरमेंट एंदर हमनேत MICHAEL कोS की विशेम रिंग आपर कैषनल को डिस्क का इस आक्सिस पे half mr square. फिर हमने डिस्क के बाद moment of inertia solid sphere तो solid sphere का moment of inertia was 2 by 5 mr square. 2 by 5 mr square. ठीक यह तक? तो cylinder का moment of inertia भी निकाला था. एक solid cylinder का moment of inertia about central axis is 1 by 2 mr square. कोई डाउट इसमें? पॉइंट समझ में आ रहा है यहां तक? तो यह moment of inertia कैसे निकले थे? हमने बाई integration देखा कि कैसे हमने small small elements को consider किया और फिर उन्हें integrate करके total moment of inertia की value हमने निकाल ली. पॉइंट समझ में आ रहा है यहां तक? ठीक, next आज क्या करना है? आज की problem कुछ इस तरीके से है कि suppose मैंने moment of inertia let us suppose disk का निकाला यह disk है और इस axis के about moment of inertia की value मैंने कितने निकाली 1 by 2 mr square और इस के लिए काफी time हमने लगाया और by integration हमने इसको प्रूफ किया था अब problem यह है कि अगर कोई भी body है और उसका यह मान लो axis है और किसी भी body के आसपास m1, m2, m3, up to mn बहुत सारे particles है और moment of inertia अगर मुझे निकालने इस axis के about तो मैं m1 का perpendicular distance कहां से लूँगा इस axis से r1, m2 का कहां से लूँगा r2, m3 का कहां से लूँगा r3 and so on और फिर मैं m1, r1 square, m2, r2 square, up to mn, rn square, add या integrate करके अपना answer को निकाल लूँगा किसी ने क्या कहा वो कहता है कि body तो यही रखनी है same to same, body को change नहीं करना body को change नहीं करना लेकिन हमने क्या चीज़ चेंज करनी है इसका axis चेंज कर दिया अब मैं rotation इस axis के about नहीं करवाना चाहता हूँ अब मैं rotation इस axis के about करवाना चाहता हूँ पार्टिकल वैसे के वैसी पड़े हूए है m1, m2, m3, mn and so on पार्टिकल वैसे के वैसे पड़े हूए है तो इसके अंदर m1 का distance axis से कितना है r1, m2 का distance कितना है r2, m3 का distance कितना है r3, mn का rn आपको नहीं लगता कि आपके distances axis से change हो गए जब आपका axis चेंज हो गए तो आपके axis से सारे perpendicular distance भी change हो गए ऐसा ही हुआ इसमें अब इस case में जब आपके distances change हो गए तो moment of inertia भी obviously change हो गया तो अगर आप axis को change करते हो और central axis के about कोई भी कोई दूसरा तो आपको moment of inertia की value भी exactly क्या हो जाएगी change हो जाएगी कोई doubt इसमें यह point सबको समझ में आ रहा है यहां तक अब किसी ने कहा कि sir फिर इसका answer क्या होगा अब अगर मैं फिर से integration से करना शुरू कर दूँ वो तो बहुत ही लंबा काम है हमने तो भी तीन ही case किये थी by integration और कितना लंबा एक lecture लग गया हमें पूरा उसको समझे में और अब अगर मैं axis change करके i की value को change करता हूं तो obvious है कि answer क्योंकि change है तो method भी integration के बहुत लंबा है और वो करना हमारे लिए feasible नहीं है तो हमारे पास एक ऐसा shortcut होना चाहिए कि बिना integration के अगर हम इस question को solve करें तो बिना integration के उस question को कैसे solve करना है वो आज का काम है right shortcut है तो इसके लिए मेरे को दो theorem सीखनी पढ़ेंगी दो shortcuts है shortcut को theorems बोलते हैं दो theorem सीखने पढ़ेंगी और दो theorems का नाम है theorem of perpendicular axis और दूसरी theorem है theorem of parallel axis ठीक यह दो theorems है जो आज के lecture में हम क्या करेंगे discuss करेंगे ठीक इसे discuss करेंगे तो जो लोग recording सुन रहे हैं वो handwritten sheet no. 78 का print out लें और जिनके पास sheet मिल चुकी है जिने वो sheet no. 78 लिखें इसके ओपर प्लीज ठीक देखो इसके अंदर मुझे sheet के अंदर क्या given है theorem of moment of inertia theorem of moment of inertia के अंदर दो parts लिखे गए है theorem of perpendicular axis and theorem of parallel axis क्या है theorem उसके लिए सबसे पहले start करते है theorem of perpendicular axis theorem of perpendicular axis जो हमारा आज का पहला काम है theorem of perpendicular axis यह theorem हमें यह बताती है कि अगर आपके पास कोई भी एक body है कोई भी एक body है और जो की 2-dimensional body है देखो 3D नहीं है 2D body है 2D body मैं किसे बूलता हूं जैसे यह एक page 2D body है 3D body किसे बूलता हूं solid sphere एक 3D body है तो इसका जो solid sphere है वो भार की तरफ भी है उपर की तरफ भी है इस तरफ भी है हर तरफ जो है अपने area या volume की वाइस distributed होता है पर 2D body कैसे है बस यह 2D body है इसमें थिकनेस वारा कुछ नहीं है बस sheet है जैसे डिस्क है जैसे रिंग है यह सब 2D bodies है एक plane के अंदर bodies है बस xy plane के अंदर body है इसको 2D body बोलते है या फिर इसको 2D body की जगा हम बोलते है lamina तो फिर इक्स में इसको क्या नाम दिया जाता है lamina ठीक यहां तक तो इसके अंदर कोई भी एक arbitrary shape की body है मैं फिर कह रहा हूं यह ring भी हो सकती है यह disc भी हो सकती है और यह कोई भी arbitrary body हो सकती है मैंने कोई भी shape की body ले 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 इस body को अब कैसे भी rotate कर सकते हैं कोई कहता है कि इस body को इस axis के about rotate करें अब कर सकते हो कोई दिक्रत नहीं ऐसे rotate करेगी कोई कहता है कि originally, क्या मैं इसे ऐसे रोटेट करूँ, apologize whites Scan तो कर लोसलों सा इसको मत करो मैं से इसको इसके बाइट रोटेट करना शुरूर करदो कोई दिक्कत नहीं, कोई कहता है इसे इसको ऐसे रोटेट कर दूं तो ठीक है, इसको ऐसे रोटेट में theo् सब्सक्रार दो तो ये तो आपके ऊपर depend करता है कि आप rotation किस axis पर करवाना चाहते हो, आप अगर इस page का axis ये रखोगे, तो ये rotation ऐसे करेगी, इस तरीके से rotate करेगी, अगर axis ये रखोगे, ये ये pen ये, इसका axis है, तो ये rotation ऐसे करेगी, और अगर आप axis ये रखोगे, ये रहा, pen axis है, तो rotation ऐस करेगी, clear यहां तक, cut out इसमें, तो axis के ओपर depend करते हैं, आपने axis क्या लिया, axis कुछ भी हो सकते हैं, तो मैं तीन axis लेता हूं, और मैं एके करके discuss करता हूं, कि अगर axis क्या है, मानलो यह z axis है, z, z dash, मानलो यह axis x, x dash है, और मानलो यह axis y, y dash है, तो वह कह रहा है कि मानलो तीन axis लिये और तीनो एक point में से पास कर रहे हैं, तीनो और perpendicular to each other, तो आपके सामने यह diagram बनता है, यहां तक clear है, यहां तक, तो, theorem हमें यह बताती है, कि अगर आपके पास कोई भी एक body है, disc, ring है, कोई भी 2D, कोई भी shape की body हो, और अगर इसमें 2X कोई भी, 2X कोई भी, इसके plane में लाई करते हैं, plane का मतलब या इसमें या इसमें, और यह दोनों axis, याद रहें, यह दोनों के दोनो axis आपस में क्या होने चाहिए, पर्पेंडिकुलर होने चाहिए, यह पर्पेंडिकुलर है, तो दो आक्से आपने कैसे लेने हैं आपसे पर्पेंडिकुलर लेने हैं और जो प्लेन में लाई करते हैं, इसके प्लेन में लाई करते हैं जो तीसरा axis है, तीसरा axis, यह out of plane है और इस body के perpendicular है, तो यानि कि जो Z axis है, वो X और Y के perpendicular है, तो तीन axis है, X axis, Y axis और Z axis, ठीक है आतल, तो मैं इसको practically समझाता हूँ, जैसे यह एक lamina कोई भी body है, एक axis यह रहा, एक axis यह रहा, आपस में perpendicular है, और यह दोनों axis एक plane में लाई करते हैं, और तीसरा axis कहां लाई करता है, out of, इस plane के perpendicular, तो rule यह बोलता है, इस plane के perpendicular जो plane है, इसका moment of inertia, इन दोनों axis के moment of inertia के equal आएगा, कहने का मतलब, कि अगर मान लो, अगर मैं बोड़ी को ऐसे rotate करता, X के about, तो moment of inertia क्या आता आए, X, X dash, मान ल कोई value आती, अगर मैं body को Y के long rotate करता, तो मान लो, moment of inertia, आए, Y, Y dash आता, और अगर मैं Z के long rotate करता हूं, तो I, Z, Z dash आता, तीनों में different, different answer आते हैं, theorem of perpendicular axis हमें ये बताती है, कि अगर ये तीन axis हैं, और एक ही point में से पास कर रहे हैं body के, उन में से दो axis इस plane के अंदर है, तीसरा perpendicular है, तो जो plane perpendicular है, उसके along moment of inertia is always equal to sum of moment of inertia about those axis, जो plane के ऊपर लाई करते हैं और आपस में perpendicular हैं, कहने का मतलग कि जैसे suppose, ये कोई भी एक 2D body है, lamina है, तो एक axis ये रह, एक axis ये रह, दो axis तो ये होगे, ये रह, और तीसरा axis ये रह, तो अगर इसके along moment of inertia 10 है, इसके along moment of inertia 5 है, तो इसके about moment of inertia 10 plus 5, 15 है, कई लोग इसको ऐसे याद करते हैं, कि moment of inertia z के along is equal to moment of inertia x के along, plus moment of inertia y के along, वो x, y, z याद करते हैं, बिल्कुल भी नहीं करना, कल को suppose करो मैं ये बोलता हूँ कि ये मेरा z axis आपकी तरफ है, और कल को मैं बोलता हूँ कि ये y axis और ये x axis है, तो अब क्या rule लगा होगे, i z is equal to i x plus i y, गलत, आपने ऐसे नहीं आद करना, आपने ऐसे आद करना है, कि दो axis इस plane के बीच में होंगे, तीसरा axis इस plane के perpendicular होगा, राइट, दो axis plane में होंगे, तीसरा perpendicular होगा, तो जो axis perpendicular होगा, उसका moment of inertia कि इसके equal होगा, उन दो axis कि moment of inertia के equal, जो इसके plane में लाइख करते हैं, तो आपने यह देख लेना है, नाम से याद नी रखना, कौन x है, कौन y है, कौन z है, आपने यह देखना है कि दो planes, यह दो moment axis इस plane के अंदर हैं, और एक out of plane है, तो जो out of plane है, उसका moment of inertia, जो plane के अंदर axis है, उनके sum के equal होगा, that's it, x, y, z का कोई चकर नहीं, को doubt इसमें, तो सबसे पहली चीज, किसी ने shortcut के निकाला, तो कैसे निकाला, उसको कैसे पता लगा, कि यह rule valid है, तो अब हम क्या करेंगे, इसका proof करेंगे, और proof करने के बाद, हम इसको लगा के देखेंगे different different bodies में, और देखेंगे कि यह हमारे जो concept है, यह चीज़ों को असान करता है, च अब एक figure को refer करो, तो इसके proof के लिए, suppose यह कोई भी एक body है, किसी भी shape की हो सकती है, कोई दिक्कत निया, horizontal plane में पड़ी होई है, ठीक यहां तक? Suppose, यह एक axis है, x-axis, x-axis, यह एक axis है, मालो y-axis, और x और y आपस में क्या है? यह पर्पेंडिकोलर आपस में, और यह एक axis है, जो इसके पर्पेंडिकोलर तो है, लेकिन आट-ओफ प्लें है, प्लें के पर्पेंडिकोलर आइ, निटी डिग्री पे, कोई आउट इसमें, क्या यह पॉइंट क्लियर है हाँ तक? संभ्यार हा आँ तक? हमें काम करते हैं हम इसके अंदर कोई भी एक पार्टिकल लेते हैं, जैसे ये एक पार्टिकल है, ये पार्टिकल है M1 ये पार्टिकल है M1 राइट इस पार्टिकल का कॉडिनेट X, Y प्लेंड में कितना है, suppose X1, Y1 इसका जो coordinate है, वो कितना है? X1, Y1 Right? Clear है यहां तक? तो इसके अंदर यह जो particle M1 जिसका coordinate X1, Y1 तो इसके अंदर X1, Y1 को अगर plot करना है तो कैसे plot करेंगे? यह X-axis है तो यह distance यहां से लेके यहां तक, suppose कितना है? X, 1 और यह क्या है? Y-axis तो एक काम करते हैं, यहां से लेके यहां तक, यह distance कितना है? Y? 1. क्या step clear है? X-axis, X1, X-axis के along मिलेगा, और Y1 Y-axis के along मिलेगा तो X-axis के along, X1 Y-axis के along, Y1 ठीक, तो इसको ऐसे करते हैं, जोइन करते हैं, तो यह भी क्या हो जाएगा? X1 parallel, और यह भी क्या हो जाएगा? Y1, तो this is parallel to this, कोई doubt इसमें? ठीक है, यहां तक, तो यह क्या हो जाएगा? Y1 पॉंट समझ में आ रहा हैं यहां तक? अच्छ, अब यह बताओ, अगर मैं यह पूछूँ, कि मेरेको moment of inertia X-axis के along निकालना है, तो moment of inertia मुझे इस particle का, यह point mass है, point mass का moment of inertia किस axis के about निकालना चाहता हूँ? X-axis. Rule क्या है? Point mass का moment of inertia निकालने का तरीका. आप point mass ले M, और उसका perpendicular distance ले किसे axis से, जिसके about of moment of inertia निकालना चाहते हैं. तो जैसे, यह point mass क्या है? M1, और आप X-axis के about निकालना चाहते हैं, moment of inertia, तो आप M1 का perpendicular distance कहां से लेंगे from X-axis, जो कि कितना है? Y1. Check करो. M1 का distance इस axis से कितना है? Y1. तो moment of inertia क्या हैगा? M1 into Y 1 square. को doubt इसमे? Point समझ में आ रहा है है हाह तक? कि कई लोग याद करते हैं कि क्योंकि हम तो X निकाल रहे हैं, तो यहाँ पर तो X आना चाहिए. नहीं, यह logic नहीं है. क्योंकि हम M1 का moment of inertia निकाल रहे हैं, तो M1 का moment of inertia, M1 का distance कहां से लेना है? From X-axis, जो कि X1 नहीं है, जो कि Y1 है. को doubt इसमे? Similarly, अगर मैं दूसरा पार्टिकल लेता, M2 तो उसका पर्पेंडिकुलर डिस्टेंस कितना हो जाता? Y2, M2 इंटो Y2 स्क्वेर. Similarly, अगर मैं तीसरा पार्टिकल लेता, तो M3 इंटो Y3 स्क्वेर, करते, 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 Mn इंटो Y N स्क्वेर. को doubt इसमें? YN स्क्वेर. ये स्टेप क्लियर है? तो इसके अंदर अगर मैं मोमेंट ओफ नशिया, X-Aक्सिस के अलोंग लूँ और इसको समेशन की फॉर में लिखूँ, जैसे माच्स में लिखते हैं, तो यहाँ पर क्या है? M1, M2, M3, M4, M5, in general M, I. यहाँ से स्टार्ट और यहाँ से लेके कहां तक जा रहा है? N तक. Next क्या है? Y1 स्क्वेर, Y2 स्क्वेर, Y3 स्क्वेर, Y4 स्क्वेर, Y I स्क्वेर. तो in general इसको क्या लिख सकते हैं? M I, Y I स्क्वेर, को doubt इसमें? तो इसको summation की फॉर्म में, M I into Y, I square, this is equation number 1. Point समझ में आ रहा है यहाँ तक? ठीक. Next. उसी तरीके से, अब अगर मैं moment of Nalishya का axis change करता हूँ, अब मैं कहता हूँ मुझे moment of Nalishya किस axis के about निकालना है along, Y axis निकालना है. तो Y axis के about, कहां पर Y axis? यह Y axis है. Y axis से, इस पार्टिकल का पर्पेंडिकुलर डिस्टेंस कितने है? X 1. तो Y axis से, पर्पेंडिकुलर डिस्टेंस कितने है? X 1. तो यहाँ पर क्या एगा? M 1 into, कितना? X 1 का square. M 1 into X 1 का square. ठीक यहाँ तक? प्लस, M 2 into X 2 का square. करते-करते, M N into X, X N का square. कोई डाउट इसमे? प्लस, समझ में आरे यहाँ तक? तो Y axis से, पर्पेंडिकुलर डिस्टेंस X की फोर्म में आएगा. तो एक काम करते हैं, I, Y, Y' will be equal to summation. M 1, M 2, M 3 की जगा, M I, X 1 square, X 2 square, X 3 square की जगा, X, I का square, where I start from 1 to M. Poynt समझ में आरा यहाँ तक? अब एक काम करते हैं, इन दोनों इक्वेशिशन को, आड कर देते हैं, तो यह मैंने, अब आड करूँगा, तो आड करके मेरे पास क्या हैगा, देखो, जब मैंने आड करूँगा, I, X, X dash, I, Y, Y, dash will be equal to, तो तो इस प्लस इस राइड हैंड साइड पर क्या एगा, सुमेशन M, I, Y, I का स्क्वेर, I, 1, 2, n सुमेशन M, I, X, I का स्क्वेर, I start from 1 to n, को राउट इसमें? तो आड कर दोनों इक्वेशन को, आड कर इन दोनों इक्वेशन को, I, X, X, dash, plus I, Y, y, dash, is equal to summation, summation, M, I कामन आएगा, M, I, तो क्या बनेगा? X, I, square, plus Y, I, square, common आगया, where I start from 1 to n, को राउट इसमें? पॉइंट समझ में आ रहा है यहां तक, तो यह आपके पास क्या आगया? X, I, square, और Y, I, square. यह step अबको clear है? अच्छा, अब यह बताओ, कि अगर यह मान लो X1 है और यह Y1 है, इसका कोडिनेट X1, Y1 है, इसका, मैं यह नहीं पूछ रहा है कि इसका Z कोडिनेट क्या है? तो कि Z कोडिनेट तो अबविसले इसमें 0 ही रहेगा, विकास यह X, Y, plane में बात हो रही है, इसका 90 डिगरी का ट्राइंगल है, ऐसी करेंगे, अच्छा, इस डिस्टेंस को कोई भी नाम दे दूँ, चलेगा, P, Q, R, ठीक है, चलेगा तो ठीक है, मैं इसका नाम Z1 देता हूँ, अब कोई कहते है, Z कोडिनेट तो 0 है, जैसे यह एक पारिकल है, तो इसकी दूरी कितनी है, Z1 है, तो जो पारिकल यहाँ होगा, Z2 है, Z3 है, Z4 है, То Z का मतलब यहाँ पर कॉर्डिनेट नहीं है, Z का मतलब यहाँ पर डिस्टन्स फों पर परपेंडिकुलर ऐक्सिस है, तो वेर, लिख देता हूं ताकि confusion नाओ कि एक्सिज है कि नहीं, लिख देता हूं कि यहां पर Z पाइथोगर्स से क्या एगा? X1 square plus Y1 square, ठीक है? पाइथोगर्स से में यह लिख सकता हूं यह से. क्या स्टेप क्लियर है यहां तक? कोड़ाउट इसमें? अब इसके अंदर, इसके अंदर, जो हमने next करना है, मुझे बताओ कि इस पार्टिकल के लिए X1, Y1 के लिए Z1 square क्या है? X1 square plus Y1 square. अगर कोई second particle होता, तो Z2 square क्या होता? X2 square plus Y2 square. ऐसे अगर third particle होता, तो X3 square plus Y3 square क्या होता? Z3 square. ऐसे अगर in general लिखा जाए, XI square, YI square, यह क्या हो जाएगा? Z, I square किसी भी particle के लिए, आयथ particle के लिए, यह rule valid है. तो एक काम करते हैं. इसकी जगह मैं replace कर लेता हूँ, Z. तो मेरे पास क्या हैगा? मेरे पास, इसकी जगह जब मैं Z put करूँगा, तो मेरे पास term आएगी. I, I, X, X dash, plus I, Y, Y dash is equal to sigma, M, I, Z, I square, where I start from 1 to N. Go out इसमें. ठीक. इसको अगर हम expand करें, तो क्या बनेगा? M1, Z1, square, plus M2, Z2, square, plus M3, Z3, square, up to MN, Zn, square. तो basically, अगर suppose ये कोई body है, ये इसका axis है, तो इस case में, M1, M2, M3, up to MN, तो M1 का perpendicular distance कितना है, point mass का Z1, M2 का Z2, M3 का Z3, तो M1, Z1, square, M2, Z2, square, M3, Z3, square, will give moment of inertia about Zx. और हमने ये प्रूफ करना था, I of Z axis is I of X axis plus I of Y axis. क्या ये points सबको समझ में आ रहे हैं? प्रूफ कैसे करना है? लिखो as important for school. स्कूल के अंदर द्योनों थेरम का प्रूफ आएगा, जब भी आप जाओगे, लेकिन competition में, मोमें तर में आशिया के ओपर application आएगी, आज हम एक objective sheet करेंगे थोड़ी देर में, उससे समझ में आएगा कि हमने क्यों किया. point clear है यहां तक, good out इसमें. तो क्या है यह rule, यह at least समझ में आ रहा है, कि यह आया कहां से, proof clear है, अब फाइदा क्या है इस theorem का, कैसे लगेगी यह theorem, इसको एक बार discuss करते हैं. क्या फाइदा है, इसको एक बार देखते हैं. बेखो. लाइब लाइब आपष. झाल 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 तो इसके अंदर अब जैसे इसकी application बताता हूँ क्या फाइदा है इस application का इसको एक बार देखते हैं ठीक देखो आगे देखो प्लीज अब यह बहुत इंपॉर्टन अप्लिकेशन है जैसे सपोस करो आपके पास एक डिस्क है क्या होगा आपके पास एक डिस्क है एक डिस्क का moment of inertia इस axis के about क्या होगा 1 by 2 m r square हमने बार इंटिकेशन सीखा था अब किसी student ने कहा कि तो ठीक है आपको इस axis का तो याद है formula क्योंकि आपने इंटिकेशन से सिखाया था मैं axis change करना चाहता हूँ मैं इस डिस्क को ऐसे नहीं घुमाऊंगा तो कैसे घुमाऊंगा डियामेटर के about घुमाऊंगा मैं इसको ऐसे घुमाना चाहता हूँ तो आप मुझे बता सकते हो कि इसका इसका मोमें और अश्या क्या है अब मैंने का ठीक है एक तरीका मैं इंटिकेशन करता हूँ वह नहीं इंटिकेशन से हम पहली बहुत तीन बहुत है हमारे लिए वह पिर्पिस्टा बहुत हो गया चौथा नहीं आप मूर कर सकते और वाकिए भी बहुत जो है तो हमने लास्ट लेक्टर देखा ही था कैसी कि आपने अब तीन बहुत है तीन में ही सफिशन जो है इतना रहता है तो अब कोई ऐसा तरीका बताओ कि कुछ ना करना में परस अंसर आ जाये तो इसके लिए Theorem of Perpendicular Axis पर एक पॉइंट सीख लो कि अगर suppose करो कोई भी बॉड़ी है जैसे ये एक डिस्क है इस डिस्क का डायमेटर ये है कोई करेगा ये क्यों है ये भी तो सकता है कोई करेगा ये क्यों है ये भी तो सकता है आ तो ठीक है जो मरजील हो ये निर्वॉट्र 당ет निर्व थो कोई डियोमेटर जब बूलता है तो ये थोडिग Rights कोई भी लेसकतेrilि तो किसी भी डायमेटर के मोमेंटल है ।ो मोमेंट answer सेम ऐगा एसा नहीं होता कि इस diameter का तो 10 answer है तो इसका 20 हो जाएगा, नहीं होगा, हर diameter का answer same है, अच्छा, काफ करते हैं, मैं, इमाजन करता हूँ कि मैं दो diameter ले रहा हूँ, एक ये वाला, और एक इसके perpendicular, ठीक है, मरजी है, answer तो same ही आएगा, इसमें तो कोई दिककत है, मैं कोई भी दो diameter लेता हूँ, एक ये ले ले लेता हूँ, और एक ये ले लेता हूँ, तो इत मींस कि मैंने एक diameter ये लिया और एक diameter exactly इसके perpendicular ले ले लिया, ताकि ये दोनों आपस में क्या हो, 90 degree पे हो और perpendicular हो, ठीक है तक, अब आप ही ने बताया, कि चाहे ये diameter लो, चाहे ये diameter लो, आंसर तो same ही आएगा, suppose answer क्या था है, आए diameter, कुछ भी, 10, 15 जो भी value है, तो देखने वाली बात ही है, कि अगर इस diameter में value आए diameter है, तो इसके अंदर भी क्या है, आए diameter ही है, कुछ डाउट इसमें, आंसर सेम आएगा, क्या है पॉइंट समझ में आ रहे है, अचा, अब एक चीज एखो, कि दो एक्सिस, दो एक्सिस, एक प्लेन में अक्ट कर रहे है, आपस में पर्पेंडिकुलर, तीसरा एक्सिस इन दोनों में से पास कर रहे है, दोनों एक्सिस में से, और इस डिस्क के साथ क्या है, 90 डिग्री पे, कुछ आउट इसमें, और रूल क्या है, रूल यह है, कि पर्पेंडिकुलर, यह जो वैल्यू आई, जेड एक्सिस हो गया, आउट अट अप्लेन है, यह मोमेंट ऑफ जो वैल्यू है, वो इस डियमेटर के अबाउट अब्थ मोमेंट ऑफ अफ फेरिशा के एग्जाटली एक्कोल आईगी, बताया था मैंने, अगर दो एक्सिस में, एक प्लेन में और आपस उन है, और आपस में क्या है, पर्पेंडिकुलर है, तो आई डियमेटर, इसमें ए हुए और किसके equal आएगी half mr square, point समझ में आ रहा है, जैसे आप अपने मन में इसको z axis मान सकते हो, इसको x axis इसको y axis, तो z is equal to i x plus y, क्या रूल क्लियर है यहां तक? को doubt is में, तो answer आगया, देखो कैसे, तो 1 by 2 mr square is 2 times i diameter, तो बोलो i diameter किसके equal आएगा, 2 नीचे आगया, तो 1 by 4 mr square, को doubt is में, 1 by 4 mr square, तो answer आगया, देखो बिना integration के answer, एक line में ही convert हो गया, यह फायदा है theorem of perpendicular axis का, कि अगर आपको 2 axis एक plane में गिवन है और तीसरा axis out of plane गिवन है, तो 2 axis के sum के equal होगा, क्या यह rule समझ में आ रहा है सबको, जो राच क्लिए रहे हैं तो इसका momentum अरशया क्या था half mr square, वो किसके equal होगा, इसके और इसके sum के equal होगा, और 2 axis जो plane के अंदर हैं, उनका diameter की momentum अरशया तो सेम ही है, तो आसे value half हो जाएगी, फिर से करो, suppose एक ring है इस बार, yellow, एक ring है, एक ring का यह diameter लेलिया मैंने, और दोनों आपस में क्या है, 90 degree पे, हाँ, इसके about ring का moment of inertia कितना है, mr square, तो बोलो, इस diameter के about value क्या होगी, कितने लोग बोलते है half mr square, हाँ, तो ठीक है ना, तो क्योंकि इसके about moment of inertia id plus id diameter में सेम रहेगी, तो mr square is two times id हो जाएगा, i of d की value हो जाएगी one by two mr square, कोई doubt इसने, point समझ में आ रहा है यहां तक, और मैं आपको एक और भी shortcut बताता हूँ, कि अगर आपको perpendicular axis का momentum ratio 10 given है, एक lamina का 10, और symmetrical body है, ring, disc कैसी भी, तो diameter के about value half हो जाती है, तो five हो जाएगी, done, कौन सी theorem, पता ही लिए आप, देखी लिए आपने, तो इस theorem का सीधा shortcut लग जाएगा, तो सीधा value को half pole देंगे, clear यहां तक, cut out इसमें, तो फिर एक और question solve करके दिखाओ, कि suppose आपके पास एक solid sphere है, एक solid sphere का यह x-axis है, यह इसके अंदर से y-axis है, और यह इसके अंदर से z-axis है, तीन x-y-z, solid sphere के इस axis पे moment of inertia two by five mR square, बोलो, x और y में moment of inertia क्या होगा, किते लोग बोलते है, मतलब, two by five mR square के two by ten mR square, two by, किते लोग five बोलते हैं, किते ten बोलते हैं, देखो, theorem of perpendicular axis lamina पे लगती थी and sphere is not a lamina, 2D body नहीं है, 3D है, यह fail है यहाँ पे, लगी नहीं सती, point number one, चलो, लगती से लग गई, चलो लगा देते हैं, नहीं समझ में आया, कोई बात नहीं, sphere इकलुती ऐसी body है, हर तरफ से बराबर है, right, आप कोई भी axis center से enter करवा दो, वही उसका diameter है, वही उसका perpendicular axis है, क्या फरक पड़ रहा है, आप कोई भी axis ले लो, sphere के बीच में से, वही उसका diameter नहीं act करेगा, यह axis इसका diameter नहीं है, बिल्कुल diameter है, sphere के अंदर से, center में से कोई भी axis पास कर गया, उसका diameter ही तो ठीक तो बोल रही है, हर axis में value विल रिमेन, तो यह theorem इस पे मत लगाना, रिंग और डिस पे लगाना चलेगा, कोई doubt इसमे, points अब को समझ में आ रहा है यहां तक, ठीक, okay, तो theorem of perpendicular axis clear है, एक और theorem है, जिसको बोलते है theorem of parallel axis, तो बस आज हमने दो theorem ही करनी है, और इसकी बस कुछ questions दूँगा, वो questions आपके मुझे solve करके दिखाने हैं, बस आज का lecture इतना ही रहेगा, ठीक, बोलो, स्क्वेर के बारे में हम बात नहीं कर सकते अभी, क्योंकि हमें square का, central axis का moment हम नहीं रिशया नहीं आता, हम उन bodies की बात करेंगे जो लास्ट लेक्चर में डिसकस की, arbitrary bodies का हम निकाल नहींगे, मुझे कोई बाडी का निकाल तो आए, तो मैं निकाल नहीं पाऊंगा, standard bodies का मुझे पता है, 5-6 bodies मैं लास्ट टाइम करवाई थी आपको, 5-6 bodies जो और objective में आ सकती हैं, उसकी list भी त्यार है, उसकी अभी शीट दूँँआ मैं थोड़ी तेर में, या नेक्स लेक्चर दूँगा, तो इसमें लिस्ट बनी हुई है, मुझे अगर वर्स्ट केस अगर कोई कॉश्ट चेंज होता है, तो यार हम उस objective में या स्कूल में जाके, subjective में उसकी इंडिकेशन कर दो सॉल कर नहीं सकते हैं, तो भूली जाओ, नहीं होगी, तो हमें कम से कम फॉर्मॉले तो पता हूँ, डिफ्रेंट डिफ्रेंट बॉड़ी के जो पेपर में आ सकते हैं, तो याद कर लेंगे, क्योंकि चैप्टर तो इसके अप्लिकेशन पे है ना, हमने पता लग या कैसे निकलते हैं, तो देखो, next is theorem of parallel axis. Okay, theorem of parallel axis. यह theorem है, ठीक, अब theorem of parallel axis क्या है, यह बहुत सही theorem है, बहुत ज़्यादा इसके उपर कोश्चेश आते भी हैं, ध्यान से देखने हैं, देखो, theorem of parallel axis में, पहले theorem क्या है वो बताऊंगा, theorem कैसे लगती है वो बताऊंगा, कहां से theorem आई, फिर end में बताऊंगा, तो पहले क्या theorem है? यह theorem के अंदर जरूरी नहीं है कि lamina हो, किसी भी body पे लगती है, sphere पे भी लगती है, disc, ring, jamarji, लगाओ, कोई दिक्कत ही नहीं है, पास कर रहा है, ठीक, अब देखा जाए तो जो हमने last lecture में derive किया, ring का moment of inertia MR square है, तो हमने भी axis कहां से पास करवाय था ring के? Center of mass में से, हमने कहा disc का moment of inertia कितने है, half MR square, हमने axis कहां से पास करवाय था disc के? Center of mass में से, sphere का 2 by 5 MR square है कहां से पास करवाय था center of mass में से, तो center of mass में से अगर कोई axis पास करता है, तो moment of inertia की value हमें याद है, हमने याद किया हुए है, problem यह है कि अगर किसी ने axis को shift कर दिया, फिर क्या करना है? तो हमने क्या करना है, जैसे question है, कोई अगर center of mass के about यह बोलता है कि मुझे moment of inertia मालूम है आया है, यह तो given होगा question में या आपको याद होगा इस question में कि इसका answer है पर हमने यह निकालना है, यह याद होगा question में, हमें यह given होगा, कि मेरे को मेरा axis change करना है और axis यह नहीं है, axis यह इस axis के about मुझे moment of inertia यह निकालना है, और यह given होगा, तो axis में perpendicular distance given होगा exactly कितना है edge, इन दो parallel axis में perpendicular distance is edge, और body का mass कितना है m, तो theorem यह बोलती है, मतलब यह बाद में बताऊँगा कैसे आई theorem के accordingly, theorem theorem यह बताती है कि जो नया moment of inertia आएगा उस axis के about जो इस axis के साथ क्या है, parallel है parallel है, और जिसके about मुझे moment of inertia निकालना है तो moment of inertia i' will be equal to, moment of inertia जो i इसमें होगा, वो तो होगा ही होगा, plus mass of body into, जो भी इन axis की बीच में distance होगा h, उसका whole square, यह formula है theorem का, जो आज हम prove करेंगे, कि अगर center of mass axis का moment of inertia i मुझे मालूम है, तो नए axis का moment of inertia will be equal to i plus mh square क्या यह point समझ में आ रहा है यह यह formula है, मतब कहां से आया, मैं आपको भी बताऊंगा ठीक, formula clear है मैं एक दो bodies पर लगा के दिखाता हूँ यह और clear होगा, और example से समझाता हूँ यह क्या है, देखो जैसे suppose करो, मैं लगा के दिखा रहा हूँ आपके पास अब क्या है एक disc है एक disc, यह एक disc है इस disc के center of mass में से अगर कोई axis पास करता है तो मुझे मालूम है कि इस disc का moment of inertia कितना है, 1 by 2 mr square है ठीक, यह value है मेरे को question आएगा कि इस axis के about moment of inertia बताओ क्या होगा अब देखने वाली बात ही है कि जो निया axis है मेरे पुराने axis के साथ क्या है पारलल है और पुराना axis कहां से पास होना चाहिए from center of mass यह जरूरी है, center of mass में से ही होना चाहिए को डावट इसमें तो इन में perpendicular distance बोलो कितने है r, radius ही है obviously r, तो बोलो इसके about moment of inertia क्या होगा half m r square तो हो गई होगा क्योंकि i की value मुझे already मालूम है कितनी half m r square यह तो हो गई होगा plus mass into distance 2 axis में कितने r, m r square भी होगा तो moment of inertia की value क्या हैगी? 3 by 2 m r square कोई doubt इसने तो theorem कैसे लगती है यह समझ में आ रही है except इसके की theorem आई कहां से तो theorem कैसे लग रही है समझ में आ रहा है फिर देखते है एक बार जैसे suppose आपके पास एक solid sphere है एक solid sphere यह एक solid sphere है इस solid sphere के यहां से center of mass में से अगर कोई axis पास करे तो formula क्या होता है 2 by 5 m r square यह formula होता है लेकिन मेरेको axis exactly इसके सथ tangent given है tangent देख रहे हो, यह tangent है और इनकी बीच में distance perpendicular कितना होगा बोलो, r तो moment of inertia इसके about क्या आएगा नया moment of inertia 2 by 5 m r square plus m r square, mass into perpendicular distance square solve करेंगे 7 by 5 m r square इस तो बढ़िया हो गया axis कहीं भी parallel दिखेगा integration की जरूरत का है उठा के m r square, m h square इसमें add कर देंग, answer आजाएगा point सबको समझ में आ रहा है कि कैसे करना इसे ठीक, एक और question करके दिखाओ फिर इसमें यह लो, लगा के दिखाओ इसका answer क्या होगा, बताओ, कि अगर आपके पास जो body है, वो एक thin rod है thin rod, यह thin rod इसका mass क्या है length is L हमें मालूम है कि अगर axis यहां से पास होते है तो moment of Nalisha का formula ml square by 12 यह distance कितना है L by 2, यह कितना है L by 2, मेरे को इसके tangent के about बताने answer क्या होगा मुझे moment of Nalisha इस axis के about बताने क्या होगा इसके about answer ml square by 12 तो होगा ही होगा plus mass into 2 axis में perpendicular distance कितना है L by 2 का square add करो LCM low ml square by 3 is the answer good out इसमे LCM लेकर दिखवा answer आएगा good out इसमे क्या है यह याद कर लो ml square by 3 बाकी तो कोई याद नहीं करने के जरूद तो क्यूशन में देख लेंगे पर ml square by 3 बहुत यूज होता है कि रोड का अगर तेंजेंट है तेंजेंट के about अगर अगर center में से पास कर रहे तो ml square by 12 और अगर तेंजेंट है तो ml square by 3 कोई डाउट इसमें क्लीर है यहां तक ठीक तो फिर एक और अंसर दो बोलो इसका अंसर क्या होगा कि अगर सपोज यह एक रॉड है थिन रॉड है मास में लेंथ और थिन रॉड यहां से हिंजड है किसीने वो झाअ तो एक नट लगाया और यह ऐए की खूम सकते इसके बाउट तो अगर रॉड इसके बाउट गूम सकते तो बोलो अग्सिस ऑहां से पास करे गा इसके अंदर बोलो अंसर क्या होगा मोमेंट ऑफ अनर्शय का किते लोग बोलते इसके अबाउड तो निकाल लो फिर कि अई सकता है काक्राऊत हुट कि अईर्छ रखेंग और रखेंग सफ से gostहा रख से कि अईर्णाज़ को ह जे सकता हुट झाल झाल में 3 तो आएगा इस क्वेस्चन में उस क्वेस्चन में और इस क्वेस्चन में फरक कहाए ये तो बताओ सिरफ व्यू का ही फरक है देखो क्या व्यू एए इसमे आप रॉड को ऐसे घूमते वे नजर अब इमाजन कर सकते है वर ऐसे खूमेंगी तो ऐसे चलेगा अगर ये अशे पूरी फुरी बोरी रण ऐसे घूम जाएगी अब इसमें क्या प्रोब्लम में नीचे किर जिर्ग यह घूमती भुई स lorsque're the two left were chasing, why would he take theoustail dead, what should happen? यह axis होगा अब इस草क की तो नहीं सबना भूआ पढ़ेगा, पेन किसात तो अब इसका Axis the point उहां एक्सेस जथे होगा, यहां पहुता जररर यहां आजे होटा इसके बाउट M9 यeg 18 is about M9 इसके about M慢 by 12 plus M into L by 2 का same M square by 3 ही होगा. डाउट इसमें? पॉइंट सबको सम्में आ रहे हैं? कोई फरक नहीं है. कि पॉइंट सबको सम्में आ रहे हैं? M L square by 12 कासे हुआ? अगर ये रोड दोनों एंड से घूमती है ये देखो. ये एक्सिज है. हा ना? तो फिर एक्सिज ये है तो अगर एक्सिज हो गया न ये वाला? देखो ना? अगर रोड ऐसे घूमती है तो एक्सिज यह साह इस डाज़ डाज़ इस अब इसली का इसली एकवार मेरी फिंहर निर्टव कर एक से खुं़ कर इसलीट अगर एक सेलीग DR. डूसरीक थाज़ ऑगर ओएस गूंती है तो और एक एक्सेस मैं उपलाई सदस्टरा ने बनेंगा ना तो बात थो एक है यह दिसके बनाना मुछिकला यह एव बनाना असान हुआ बात थो एक है रिट पर मिश्ट करे एह तक लेकनगे अब क्वेस्टिन यह दो थो कि यह आई ह liberté तो आया कहां से इसका प्रूफ देखते हैं और इंटरस्टिंग प्रूफ है इसका इसका प्रूफ देखो थेरों आप पारलल एक्सिस के अंदर सबसे पेली चीज़ हम एक कोई भी एक बोड़ी इमाजन करते हैं सबसे यह मैंने इमाजन कर लिए कोई भी बोड़ी इस प्लेन में है राइट इस प्लेन में let is suppose, इस बॉडी का actions ये इसका center of mass है और इसका axis है ऐख में थे, और ये वो axis आप लॉड़ी? से पास हो रहे हैं. और imagine करो कि आपके पास इसमें बहुत सारे particles है इस body में, और such that, suppose यह particle है M1 और यह particle है M2 ठीक है? M1 का perpendicular distance M1 का, इस axis से suppose कितने है? R1 M2 का perpendicular distance इस axis से suppose कितने है? R2 ऐसे M3 R3, M4 का R4 and so on. तो अगर मैं आपसे एक बड़ा simple question पूछ हूँ कि मेरे को moment of inertia निकालने है इस axis के along जो कि center of mass में से पास कर रहा है इस axis का नाम suppose cd axis है तो बोलो I of cd की value क्या होगी? M1 into R 1 square क्योंकि जिस axis के about moment of inertia निकालने है perpendicular distances उसी axis से लेने पड़ेंगे तो M1 का distance कितने है R1 M2 का बोलो कितने है M2 into R2 square M3 into R3 M2 into Mn into R N का square क्योंकि जिसमें तो हर पार्टिकल का perpendicular distance लेते जाएंगे M1 R1 square M2 R2 square M3 R3 square M4 R4 square up to Mn Rn square क्योंकि जिसमें इसके अंदर I will be equal to summation की form में क्या होगा M1 M2 M3 M4 की जिगा M R1 square R2 square R3 square की जिगा R I square where I start from 1 to N. क्या यह point क्या यह point clear है यह तक? So moment of inertia की value CD के about क्या होगी MIR I square कोई doubt इसमें? क्या हुआ है यह तक अब कोई यह कहता है कि मेरे को AXIS CENTER OMAAS तो रखना ही नहीं मेरे को तो नया AXIS लेने और सपोस करो यह कोई भी एक नया AXIS लिया उसने जिसका नाम क्या है A से लेके B तक A B ठीक यह नया AXIS जिसका नाम क्या है इसमें A B ठीक और मान लो इन AXIS में पर्पेंडिकुलर डिस्टंस कितने है H गिवन है और मेरे को तो moment of inertia किसके about निकालना है A B और मैंने आपको बैसे शौटकट तो बताई दिया कि A B के about जो moment of inertia होगा that will be equal to what जो center of mass में से axis pass कर रहे है C D plus mass into distance का square तो basically तो मैंने अब इस expression में इसे क्या करने है प्रूव करने है हमें apply to करना आई गया हमने उल्टा कि हमने apply करना पहले सीख लिए अब हम इसका proof देख रहे है ठीक तो अब एक काम करते हैं क्योंकि मेरे को moment of inertia A B नए axis के about निकालना है तो अब एक काम करेंगे सभी particle का distance अब पुराने नए axis से लिना पड़ेगा यानि कि अगर मैं A B के अब मोमेंट और निकालना चाहता हूं तो M1 का distance सब C D से नहीं M1 का distance A B से लिना पड़ेगा M1 into this distance का square M2 का distance भी नए axis से शिफ्ट करना पड़ेगा यही रूल होता है तो फिर बता हो M1 का distance इस axis से कितना है R1 minus H देखें यह distance कितना है यह से यह तक R1 R1 में से H गया तो यह distance कितना हो गया R1 minus H कुडवट इसमें पॉइंट समझ में आ रहा है यह तक उसी तरीके से यह M2 है M2 का यह से यह distance कितना है R2 R2 में H add तो क्या बनेगा R2 plus H ठीक यहां तक कुडवट इसमें तो अगर मैं यह पूछ हूँ कि बताओ निया axis A, B के about Moment of Nandashya बोलो आप कहेंगे M1 M1 का distance AB से कितना है R1 minus H whole square फिर आप कहेंगे M2 M2 का distance कितना है R2 plus H whole square ऐसी next क्या बोलेंगे M3 M3 क्या क्या बोलेंगे R3 पता नी plus पता नी minus H तो मैं क्या पता अगर उस तरफ है तो plus है इस तरफ है तो minus है कुछ भी हो सकता है and so on तो इसको summation की form में अगर लिखा जाए तो क्या लिखेंगे summation M के पैर में I M1, M2, M3, M4, M4 M1 M1 next bracket start R1 R2 R3 R4 in general Ri minus plus पता नी plus पता नी minus पता नी minus पता नी minus पता नी minus तो फिर plus minus कुछ भी हो सकता है H H H सिरस H whole square whole square whole square whole square where i starts from 1 to n कुडवट इसमें? Point समझ में आ रहा है हां तक? Clear है? तो अब एक्राम करते हैं i of a b will be equal to summation i start from 1 to n मैं क्या करने वाला हूं इसे मैं open करने वाला हूं इसके whole square को क्या? Ri ka square h ka square plus minus 2 Ri into h तो a square b square plus minus 2 a b यह भी clear है? अब यहां से i of a b will be equal to इसे open करने जा रहा हूं है sigma mi ri ka square where i start from 1 to n plus sigma mi into h square where i start from 1 to n plus minus इसको इससे multiply करेंगे तो sigma 2 mi ri into h where i start from 1 to n n put out point clear है यहां तक open कर लिया इसे open करके काम करते हैं i of a b will be equal to इसकी जगा तो replace कर सकते हैं इसकी value ऊपर निकाल रखी है हमने कितने i c d तो नीचे क्या replace करेंगे i of c d clear है यहां तक plus m i h square में से h square constant बहर आगया तो क्या बच्चा sigma mi sigma mi क्या होता है m1 plus m2 plus m3 plus m4 up to m यानि कि total mass of the body m sigma mi का मतलब m तो h square बहर आ सकता है i वली term बहर में आएगी तो क्या एगा h square sigma mi आपको क्या देगा m कुछ बाती बनती लग रही है i c d plus m h बात तो बनेगी बात तब बनेगी जब कोई प्रूफ करके बताएगा कि 2 h common आगया बहर आगया sigma m i r i where i start from 1 to n का summation क्याएगा 0 तब बनेगी जब end की term 0 होगी और यह बचा हूँ answer is the answer तो proof correct बनना जाएगा आप मैंसे कोई बता सकता है sigma m i r i about center of mass का sum हमेशा 0 होगा कैसे और यह 0 होगा 0 नहीं होगा तो proof कैसे करेंगे 0 तो होगा center of mass है कुछ resistance positive कुछ बोलना चाहते हो कुछ बोलना चाहते हो कुछ झाल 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 ठीक है इसको जिरो प्रूव करने के मेरे पास तीन तरीके हैं और इन में से पहला मेथर्ड पहला मेथर्ड कि सपोर्स करो एक्जाम्पल ए प्लीज एक्जाम्पल ले रहा हूँ अगर आपके पास ये सेंटर ओफ मास है ठीक और अगर आपके पास यहां हमने किया था प्रिंसिपल ओफ मोमेंट किया था अगर आपको याद होगा कि कोई यहां पर बैठा है इसका वेट M1G है कोई यहां पर बैठा है इसका वेट M2G है इसका डिस्टेंस सेंटर ओफ मास से R2 है और इसका R1 है और क्योंकि रोटेशनल एक्लिब्रिव में है तो clockwise और anti-clockwise torque एक दूसरे को balance करेंगे तो क्या आएगा यहां से यहां से आएगा M1G into R1 must be equal to M2G into R2 G से G cancel M1 R1 minus M2 R2 must be equal to 0 कुछ लोग ठीक कह रहे थे आदे सेंटर ओफ मास के डिस्टेंस पॉसिटिव होंगे आदे नेगेटिव होंगे और इनका जो सम आएगा टोटल वो 0 ही आएगा कुछ बोल तो ऐसी रहे थे तो ठीक है? ऐसे पूफ हो सकता है यह तो 2 पार्टल है ऐसे 4 होंगे 6 होंगे 10 होंगे तो इनका जो समेशन होगा सेंटर ओमास के सेंटर ओमास हम मानते है तो आदे पार्टल इडर मानते है यह answer 0 के होता है, दूसरा, एक student कहता है कि कोई यह center of mass इतना करने की ज़रूद क्या है, method no.2 कि suppose यह एक body है, इसका mass m1 है, इसका m2 है, suppose यह center of mass है, यह r1 है और यह r2 है, माल लेते है center of mass 0,0 पे, 0,0 पे है, तो x center of mass का formula लगा लेते हैं, m1 x1 plus m2 into x2 by m1 plus m2, x center of mass 0, m1 into r1 की जएगा, minus r1, m2 into कितना, r2, m1 plus m2 तो obviously 0 से कट जाएगा, तो 0 हो जाएगा, m1 r1 is equal to m2 r2, यह एक बार फिर से, m1 r1 minus m2 r2 is 0, यहने कि कुछ positive होंगे, कुछ negative होंगे, लिए total sum 0 ही आएगा, यह भी सही है, तीसरा मेथर्ड, आपसे कोई पूछे का नहीं, sigma m i r i हमेशा, center of mass के बाद, के about answer क्या देगा, 0, तो यह तो आपको समझाने के लिए कर रहा हूं, तो आपने paper में करना तोड़ीना, आपने सीधा लिखना है, about center of mass, sigma m i r i will give zero answer, तो हो गया proof, ठीक यहां तक, क्योड़ोटिस में, समझ में आपको कैसे करना है, ठीक, अब आप मेरे दो questions का, नहीं, तीन questions का answer दोगे, और तेखते हैं, कितने की देंगे, और फिर मैं आपको objective sheet दोंगा, आपको आज की theorems को किसी questions पर apply करके practice करने है, ठीक, तो proof clear है, proof NCRT वो sheet दे दी मैंने आपको, जो sheet चल रही है अभी, तो इसकी application जो है, देखो कैसे आएग प्सक्वेश की। next है मैं एक्जैम्पल दे रहा था, okay suppose ये एक थिन रॉड है थिन रॉड है इस थिन रॉड को इस आक्सिस के अबाउट मैं रोटेट करूँगा बोलो मोमेंटम नरिशा क्या आएगा? 0 बोला था मैने सारा मास तो थिन आक्सिस के ऊपर distributed है, तो आई क्या आएगा? सही है अब मेरा question है कि इसके perpendicular distance दूर, h distance दूर, ये एक axis है, कोई भी axis है, और मैं आए इसके about निकालना चाहता हूँ तो अब क्या answer आएगा? mh square बस क्यों? क्योंकि formula तो ये बनता है कि जितना इसके about moment of inertia है plus m into h square पर इसके about क्या है? 0, तो answer क्या आएगा? mh square, कोई डाउट इसमें? ठीए क्या था? clear है? okay, question ये है कि suppose आपके पास 3 rods है, 1 2 3 3 तीनों का मास M और लेंथ L है M L M L M L मेरे को इस तीन रोड के अरेंजमेंट को इस आक्सिस के about रोटेट करवाना है बोलो तीनों रोड का moment of inertia इस आक्सिस पर क्या होगा? अँचिच करेंजमेंट धने करेंजमेंट अप्सिजब अव अव पत्सिण करेंजमेंट इस पुश्चन में तीन रोड्स है और यह चिप की हुई है एक दूसरे से आपको इस एक्सिस के वाओ पूरे एच को रोटेट करना है तो टोटल मोमेंट रोड्स है इस एक्सिस पे क्या होगा इन तीन रोड्स का 4 ml square by 3 कुछ लोग बोल रहे हैं अंसर आ रहे है सब कर यह यह आ रहे है प्लोप अंसर बड़े हैं कि अवार, कि अभल रोड़े वाऱ् लोड़े को तोड़े वाऱ्े और रहे हैं झाल प्लबशल नहा है देखो, सबसे पहले, आपको पूछना पड़ेगा, देखो, आपको रोड से पूछना पड़ेगा, देखो, रोड से कैसे पूछते हैं, फिर्स रोड से पूछो, तो क्या contribute करेगी इस एक्से पे, तो रोड नमबर वान क्या कहेगी, मैं कुछ रोड से पाहिए क्योंकि आफको अंधर सी पास होगी, तो रोड नमबर वान का क्ॉछना इatti्क हो गया, बहुच हो एफगा, तो बाकर की थी रोड नमबर वान स MOD Best electric powerत एक्से पास होरहै क्या तो रोड नमबर वान का शर नान Riccedeा पाईक है, तो रोड नमुंबर वान का था ना स्क्रिविशन क्लिए रोड नुम्बर 2 का रॉड नुम्बर 2 का इसको भूल जाओ रोड नम्बर 2 के लिए अगर एक्सेज हैं तो अंसर क्या होगा थोड़ देल्स के लिए हैं थोड़ पहले कियाता था मै इसका हम अजकाई था था क्लास्में तो आज हमने किया था पिछले फॉर्मुलेग क्या है थे जा हीं हों मैं विभूमा कैहा था सब्हुमें कैसे तुम Okay, अब इस रोड से पूछते हैं कि यह क्या contribute करेगी, अब यह कहेगी कि देखो, मेरा जो अगर एक्सिस इस में से पास करवाते हैं, तो मैं अपना अंसर क्या बोलती, जीरो, ठीक है जीरो, और मैंने का यार तेरे इस एक्सिस में से पूछ कौन रहे है, मेरे को तो इस में बत से पूछा था, तो इसका contribution इस पे क्या होगा, थर्ड रोड का, जीरो प्लस इनके बीच में दूरी किती है, जीरो प्लस एमल स्क्वेर, जैसे अब ही आपने किया था, इसका जीरो प्लस एमेच स्क्वेर, यह पॉइंट समझ में आ रहे है, कि इस एक्सिस पे अगर आपको इस रोड का जीरो पर अगर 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 एक्सिस यहां पर है, ह रहाए दूरी पे तो ही फ्लस एमिच स्क्वेर, अगर इए रहाए पॉइंट समझ में आ रहे है, तो फॉइस रोड ने इस एक्सिस पे चॉंटिबुशन जीरो, शेकिंड रोड के यह जीरो थेंग्ट है, ध 3rd rod and this axis are parallel, तो इसका खुद के about 0, 0 plus ml², जो आएगा आएगा, वो आएगा 4 by 3 ml². कोई डाउट इसमें? ठीक, ठीक है तक? Suppose करो किसी objective में, या कहीं भी numerical में, आपको question आता, suppose यह डिस्क है, डिस्क के टेंजेंट एक्सिस के ऊपर, मोमेंट ओफ अनरिशया बताओ क्या होगा, एक्सिस क्या लेना है, टेंजेंट लेना है, अब लोग ना इसमें कभी इसमें, कोई भी हो जाएगा, मैं भी हो जाओँगा, क्या अगर यह डिस्क है, वो बोलता है कि तेंजेंट सिर्फ तेंजेंट तो फिर आप इसके साथ करेंगे. पहले ये सॉल करते हैं, अगर ये आजाए तो फिर बोलो, इस डिस्क का, ये बॉड़ी डिस्क है, तो इसका, इसके बाउट क्या है, 1 by 2 mR square, और दो अगर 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 ये होगा, बोलो, अंसर क्या होगा? चेंज कर दिया, अंसर क्या होगा? ML, L नहीं R की फॉर्म में होगा, अंसर क्या होगा, मुझे लगता नहीं है, में कर देता हम, देखो, देखो, इस नहीं क्या है, इस को ढूं सिर्व एक लिए ये क्षिए अपस में क्या है? पारलव है, बफटा फटाख इसका उन्स या था और आटा और ये आट क्या है? बता रहा हूं, तो इसके अंदर next में, अगर आप इस axis के about eye निकालना चाहते हो तो आपको इसके parallel कोई तो axis चाहिए जो center of mass में से पास करें और जिसका answer आपको कुछ पता हो और वो axis है हमारे पास, ये वो axis है जिसको आप क्या बोलते हैं, diameter देखो, ये जो axis है, ये डिस्क के लिए क्या अक्तर रहे है, like a diameter, और आज, starting of lecture में, diameter में, एक डिस्क के अगर इस axis पे, इस axis पे 1 by 2 MR square डिस्क का moment of inertia given है, तो बोलो, diameter के about answer क्या होता है, 1 by 4 MR square, क्या था था आज हमने? तो इसका मतलब, इस axis पे 1 by 4 MR square है, और ये दोनों axes आपस में perpendicular हैं, तो answer is 1 by 4 MR square plus MR square 5 by 4 MR square is the answer, ठीक? ठीक है, point समझ में आ रहा है यह तक, clear है, अब same question करो, अगर suppose ये क्या गिवन होता? रिंग, अगर ये रिंग given है, ये रिंग है बोलो, रिंग के इस axis पे answer क्या होता? Tangent 3 by 2 MR square क्योंकि पहले आप रिंग का डामेटर निकालते, रिंग का सेंटर लेक्सेज MR square है, तो डामेटर आज हमने किया था 1 by 2 MR square ये R है, तो 1 by 2 MR square plus MR square 3 by 2 MR square क्योट इसमें? पॉइंट समझ में आ रहा है या तक? ठीक ठीक है या तक? Okay, फिर ये question करो Suppose आपके पास ये एक disc given है disc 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 given है disc given है mass M and radius R के discs है आपको axis ये given है इसके about moment on अधिशा बोलो क्या होगा तीनों disc का red ये जो line है इसमें dotted इसके about moment on अधिशा क्या होगा तीनों disc का अधिशा के अधिशा इस जो दो आदिए इसे घ्सर अधिए रोगड़ आपको अधिशा बीस क्यूआ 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 देखो देखो ध्यान आगे प्लीज सबसे प्लीज मुझे पता लेखते हैं देखो इदर देखो प्लीज इदर यह डिस्के लिए यह एक्सेश टैजेंट रहे तो अगर यह डियमेटर होता डिस्क का तो अंसर क्या होता दो अनसर क्या होता 1 by 4 4mr², यह होता है डामेटर, लेकिन हमें तो red axis निकालना है, at a distance of r, तो बोलो क्या होगा, 1 by 4 mr² plus mr², तो पहले disk का contribution clear हो गया, कि पहले disk कितना contribute करेगी इस axis पे, ठीक यह तक, clear है, ठीक, तो पहले diameter का लगाओ, तो और माँ parallel axis लगाओ, अब दूसरे disk लो, इसका भी तो same है, कि इसका भी, अगर डामेटर लेंगे, उसके बाद तेरो माँ parallel axis से same, तो into 2 कर दें, दोनों disk का same contribution है, कोड़ावट इसमें, clear है, ठीक है आता है, next, इस diameter से पूछो, यह कहता है, यह तो खूदी axis diameter में से पास कर रहा है, तो diameter का axis पर क्या होता है, 1 by 4, answer, क्योंकि यह axis इसके लिए क्या आख कर रहा है, like a diameter, तो diameter का सीधा formula लग गया, 1 by 4, mr square, क्या यह point सब को clear है, add कर लो answer, ठीक यह तक, quit out इसमें, ठीक, ठीक है, ठीक है, डलाएा हाओ रहाँ, यह तो यह तो झाल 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 यह यहां तक झाल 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 गेश्च झाल झाल घंड अब एक काम करो अब जेक्टिव शीट आज मैंने डिस्टिब्यूट की है अब जेक्टिव शीट नंबर 35, 36 और 37 जो लोग रिकॉर्डिंग सुन रहे है 35, 36, 37 जो अखरी शीट है गलती से उसकी नंबरिंग 38 लिख दी मैंने 37 कर लो प्लीज 37, 35, 36, 37 तो जो लोग रिकॉर्डिंग से प्रिंट लेगे उनको रिकॉर्डिंग चेंग की व्य तो आप प्रिंग अच्छिंग मैंने कर दी है 35, 36, 37 का प्रिंट रो अब्जेक्टिव 35 sheet कि आधी क्वेस्टिन मैंने कर्वा दी एक क्रश मेंने करवा दी है वो है 1, question number 2, question number 4, 5, 6, 7 and 11, ठीक, first question, करो start के टेस्ट में 10 question collisions के डालूँगा और बाकी जो 20 question है work power energy के, तो please अच्छे से revise करना और concept को अच्छे से पढ़के आना कि कैसे energy conservation लगती है और कैसे collisions चलती है और लिए अच्छे से और, कर से जाखब का you